Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं टेंथ क्लास की polity का चैप्टर नंबर वन का सेकंड पार्ट। तो आज ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, लोकतंत्र के कौन कौन से गुण होते हैं? लोकतंत्र के कौन कौन से गुण होते हैं? फर्स्ट है सार्वजनिक हित में वृद्धि। इसका अर्थ यह है कि जो शासक होते हैं वो सार्वजनिक हित में वृद्धि के वायदे के अनुसार चुनाव जीतते हैं। तो क्यों? क्योंकि उन्हें भविष्य में दोबारा से चुनाव लड़ना होता है, तो वो क्या करते हैं, सार्वजनिक हित में वृद्धि करते हैं और फिर शासन करते हैं। नेक्स्ट है कार्यकुशल शासन। लोकतंत्र को सबसे अधिक कार्यकुशल शासन प्रणाली माना जाता है। जैसे कि शासन में जो नीतियां हैं वो जनमत के अनुसार बनाई जाती हैं, तो इनको लागू करने में जन सहयोग मिलता है। तो लोकतंत्र जो है शासन जनता के प्रति उत्तरदायी होता है, तो यह शासन की कार्यकुशलता को बनाए रखने की कोशिश करता है। नेक्स्ट है सार्वजनिक शिक्षा का साधन। जो लोकतंत्र है इसमें शासन में जनता सार्वजनिक समस्याओं पर अपनी राय प्रकट करती है। सामान्य जनता जनमत निर्माण के साधनों और आम चुनाव के माध्यम से विभिन्न समस्याओं पर अपना मत प्रकट करती है। सामान्य नागरिक अपने अधिकारों कर्तव्यों के प्रति जागरूक रहता है और बड़े हितों के लिए छोटे हितों का त्याग करना सीख जाता है। इस गुण के कारण ही नागरिकता की शिक्षा प्रदान करने वाला स्कूल भी कहा जाता है किसे? लोकतंत्र को। नेक्स्ट देखिए नैतिक शिक्षा का साधन। अब इसका अर्थ यह होता है कि लोकतंत्र जो है वो शासन व्यक्ति को, लोकतंत्र शासन जो है वो व्यक्ति को नैतिक शिक्षा भी प्रदान करता है। नेक्स्ट है देशभक्ति की शिक्षा। लोकतंत्र में देशभक्ति की शिक्षा जो है वह भी दी जाती है। इससे राष्ट्र प्रेम की भावना का भी विकास होता है। लोकतंत्र में राज्य को किसी शासक वर्ग की संपत्ति नहीं माना जाता है, बल्कि इसे तो जनता की संपत्ति माना जाता है। तो इस यह देशभक्ति की शिक्षा को भी प्रदान करती है। नेक्स्ट देखिए समानता और स्वतंत्रता पर आधारित शासन। क्योंकि जो लोकतंत्र है वो व्यक्तियों में जाति, धर्म, भाषा, लिंग आदि आदि के आधार पर भेदभाव नहीं करता है, बल्कि सभी व्यक्तियों को समान रूप से लेकर चलता है और सभी नागरिकों को कुछ स्वतंत्रता भी दी गई है, जो कि हमने पढ़ी भी थी कि मौलिक अधिकार जो है वो छह दिए गए हैं। इसके अलावा मौलिक कर्तव्य जो दिए गए हैं जो कि नागरिकों के होते हैं, और कुछ जो राज्य के निर्देश होते हैं वो भी दिए गए हैं। तो ये सभी क्या है, लोकतंत्र के गुण है। इससे समानता, स्वतंत्रता जो है वह भावना में विकास होता है। स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका पर आधारित शासन। लोकतंत्र में जो शासन है वो उसमें जो न्यायपालिका है वो बिल्कुल निष्पक्ष है, स्वतंत्र है, यानी कार्यपालिका और विधायिका से बिल्कुल अलग है, ताकि यहाँ पर निष्पक्ष न्याय जो है वो दिया जा सके।
कला, साहित्य, संस्कृति व विज्ञान की प्रगति में सहायक। लोकतंत्र जो है वह इन सभी क्षेत्रों में कार्य करता है, क्योंकि वह कला, साहित्य, संस्कृति, विज्ञान यहाँ इनके लिए भी ये जोर देता है, इनकी प्रगति में भी ये सहायक होता है। तो ये क्या है, इसके मेरिट हैं। संविधानवाद में आस्था। लोकतंत्र जो है वो संविधानवाद में आस्था रखता है। इसका अर्थ है कि लोकतंत्र व्यक्ति के जो स्वेच्छाचारी शासन के स्थान पर विधि के शासन में विश्वास करता है और ये ऐसी विधि को स्वीकार करता है जो व्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए सही हो। नेक्स्ट है शक्तिशाली शासन व्यवस्था। लोकतंत्र व्यक्ति में राष्ट्र प्रेम पैदा करता है और यह जन सहमति पर आधारित शासन है। जब भी राष्ट्र पर संकट होता है तो संपूर्ण जनता एक व्यक्ति के रूप में संकट के विरुद्ध खड़ी हो जाती है। इसीलिए कहा गया है कि यह शक्तिशाली शासन व्यवस्था जो है वो लोकतंत्र में क्या है, लोकतंत्र का एक गुण है। विश्व शांति का समर्थक। लोकतंत्र जो है वो विश्व शांति का समर्थक भी है, क्योंकि समय समय पर जब भी विश्व की शांति को खतरा उत्पन्न हुआ है तो यह हमारे संविधान में, हमारे लोकतंत्र में ऐसा लिखा हुआ है, हर चीज वहाँ पर एक एक चीज जो है वो लिखी गई है कि किस तरीके से इस संकट से हम छुटकारा पा सकते हैं, क्या-क्या हमारे जो नियम हैं वो हैं, किस तरीके से हम सैनिकवाद, विस्तारवाद, कठोर विदेश नीति किस प्रकार हम इसे बनाएं, तो इन सभी पे विश्वास रखना सिखाता है कौन, लोकतंत्र। ठीक है, तो ये लोकतंत्र के गुण हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, लोकतंत्र के कौन-कौन से दोष होते हैं। अब हमने इसके थोड़े से मेरिट देखे, अब हम देखेंगे डिमेरिट की जो डेमोक्रेसी है उसके कौन-कौन से दोष होते हैं। तो देखिए, फर्स्ट है लोकतंत्र की व्यक्ति संबंधी धारणा जो है वो भ्रमपूर्ण है, क्योंकि लोकतंत्र व्यक्ति को बुद्धि और विवेक संपन्न मानता है, उसे अधिकार, मत का जो अधिकार देता है और मानता है कि वो राजनीतिक मामलों में निर्णय लेने में समर्थ होगा। लेकिन फिर भी व्यक्ति ऐसा बौद्धिक प्राणी है जो अपने मूल संवेगों और आवेगों से चालित होता है और इसलिए व्यक्तियों को जब मताधिकार दे दिया जाता है तो हमें व्यवहार में लोकतंत्र की जगह क्या मिलता है, भीड़ तंत्र मिलता है। ये आपने भी देखा होगा। इसीलिए लोकतंत्र की जो व्यक्ति संबंधी धारणा जो है वो भ्रमपूर्ण सी लगती है। बुद्धिजीवी वर्ग की उदासीनता। अब लोकतंत्र का ये दोष होता है क्योंकि जो बुद्धिजीवी हैं, जो पढ़े लिखे हैं, विद्वान हैं, जो बहुत सारी चीजों को जानते भी हैं, वो यहाँ पर सक्रिय रूप से भाग नहीं ले पाते हैं, क्योंकि गुणों की अपेक्षा संख्या को अधिक महत्व दिया जाता है लोकतंत्र में। ये हम देखते हैं जिसकी जितनी अधिक संख्या होती है उसे हम नेता बना देते हैं। तो यहाँ समाज में बुद्धिजीवी वर्ग जो होता है इस व्यवस्था में सक्रिय रूप से भाग नहीं ले पाता है, तो इस वजह से बुद्धिजीवी वर्ग की उदासीनता जो है वो हमें लोकतंत्र में दिखाई देती है। नेक्स्ट है शैक्षणिक महत्व का दावा भ्रमपूर्ण है।
लोकतंत्र के बारे में यह दावा पूरी तरह से जो भ्रमपूर्ण है कि यह व्यक्ति को नागरिक शिक्षा, नैतिक शिक्षा, राष्ट्र प्रेम की शिक्षा देता है। वास्तविक स्थिति तो अलग ही है इससे। क्या कि लोकतंत्र में राजनीतिक दल प्रत्येक राष्ट्रीय समस्या पर अपने स्वार्थ की दृष्टि से विचार करते हैं, वो तो केवल अपने दल का फायदा करते हैं, जिससे कि वो क्या बता देते हैं कि ये तो हम राष्ट्रीय हित में कर रहे हैं। तो जो शैक्षणिक महत्व का दावा है वह भी गलत सा ही दिखाई देता है। नेक्स्ट है लोकतांत्रिक स्वतंत्रता व समानता भ्रमपूर्ण है। जहां हम कहते हैं कि लोकतंत्र हमारा कहता है कि स्वतंत्रता दी गई है, समानता दी गई है, लेकिन व्यक्तियों को आर्थिक स्वतंत्रता व समानता प्रदान नहीं की जाती है, जो कि हम व्यवहार में भी देखते हैं। उसके बाद है राजनीतिक दलों का दुष्प्रभाव। अब कुछ राजनीतिक दल जो हैं वो इस प्रकार के होते हैं कि वो केवल अपना ही फायदा देखते हैं, ये हम देखते आ रहे हैं। अगर आप भी देखते हैं तो आए दिन आपको न्यूज़पेपर वगैरह यहाँ पर भी ये चीज़ें दिखाई देती हैं कि जो भी पॉलिटिक्स में जो भी दल होते हैं वो क्या करते हैं, केवल अपना ही फायदा करते हैं। इसके लिए उन्हें जनता को रोंद कर अगर आगे जाना पड़े तो वह भी कर लेते हैं। तो ये क्या है, राजनीतिक दलों का निर्माण जो है वो राष्ट्रीय हित में होता है, ये सिर्फ कहने की बात ही दिखाई देती है। तो इसका जो प्रभाव है वो हमारे लोकतंत्र पर भी पड़ता है। सार्वजनिक समय व धन का अपव्यय। अब सार्वजनिक व्यय पर समय समय भी बहुत खर्च किया जाता है और धन जो है वो भी खर्च किया जाता है। तो जो हमारे जो गरीब जनता है जहाँ वहाँ उनके लिए इतना खर्च किया जाना चाहिए, बल्कि वहाँ नहीं खर्च किया जाएगा। ये क्या किया जाएगा, सार्वजनिक धन जो है वहाँ पर खर्च किया जाएगा और टाइम भी वहाँ पर ज्यादा खर्च किया जाता है। तो ये क्या है, लोकतंत्र का क्या है, दोष है। नेक्स्ट है उदासीन मतदाता। अब मतदाता कैसे होते हैं, उदासीन, और वो किस तरीके के होते हैं, क्यों उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि हमें कौन सा नेता जो है वो हमारे लिए बेहतर होगा, क्योंकि वो यह सोचकर वोट देते हैं कि जो भी नेता बनेगा उसने हमारे लिए तो स्पेशल कुछ नहीं किया है, वो तो सिर्फ अपने लिए ही कार्य करता है। तो ये उदासीन जो मतदाता होते हैं इनकी वजह से लोकतंत्र में भी दोष दिखाई देता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक परिस्थितियां कौन-कौन सी हो सकती हैं। अब लोकतंत्र की सफलता के लिए ऐसी कौन-कौन सी कंडीशन हो सकती हैं। फर्स्ट देखिए शांति तथा व्यवस्था। शांति व्यवस्था बनाए रखना ये लोकतंत्र की सफलता में अहम रोल निभाता है। सुदृढ़ राष्ट्रीय व्यवस्था, यदि राष्ट्र जो है जिसकी अर्थव्यवस्था आर्थिक मतलब इकोनॉमिक इकोनॉमी रूप से अगर लोकतंत्र जो है वो सुदृढ़ होगा तो ये इससे लोकतंत्र सफल होगा। जनता का शासन जो है वो बहुत अच्छे तरीके से इसकी भागीदारी जो है वो आ पाएगी। आर्थिक समानता की स्थापना, यदि आर्थिक रूप से समान कर दिया जाए, यानी जैसे अमीर वर्ग अमीर होता जा रहा है, गरीब वर्ग गरीब होता जा रहा है, तो यदि इन सभी को रोजगार की दृष्टि से समान कर दिया जाए तो आर्थिक समानता जो है वो हो जाएगी। आर्थिक समानता होने की वजह से लोकतंत्र की सफलता के लिए ये बहुत अच्छी परिस्थिति होगी। सामाजिक न्याय की स्थापना, सामाजिक न्याय जो है वह भी लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक परिस्थिति है। शिक्षित और जागरूक जनता, जनता जो है उसको जितना ज्यादा शिक्षित किया जाएगा तो वो अपने कार्यों को, अपने अधिकारों को अच्छे से जान पाएंगे, अपने कर्तव्यों के बारे में उनको नॉलेज होगी तो वो उस कार्य को कर भी पाएंगे। तो इसके लिए जनता को शिक्षित किया जाना चाहिए, जागरूक किया जाना चाहिए कि जो उदासीन मतदाता भी हैं वो अपना वोट जो है वो इस तरीके से नहीं दें कि हमारे लिए तो स्पेशल कुछ नहीं होगा, क्योंकि यदि हर एक व्यक्ति यही सोचने लग जाएगा तो लोकतंत्र जो है, जो हमारा राष्ट्र है, वह पूरी तरीके से भ्रष्ट हो जाएगा। तो इसके लिए जरूरी है कि जनता जो है वो जागरूक हो जाए। नेक्स्ट है जनमत का निर्माण। ये वही बात हो गई कि जो जनता है उसको अपने मत का जो इम्पोर्टेंस है वो उसे समझ में आ जाए। नागरिक नैतिक व राष्ट्रीय चरित्र, नागरिक नैतिक और राष्ट्रीय चरित्र, यह भी लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक परिस्थिति उत्पन्न करती है। सत्ता का विकेंद्रीकरण तथा स्थानीय स्वशासन, जो मैंने आपको समझाया था कि सत्ता जो है वो एक हाथ में ना होकर इसका क्या है, विकेंद्रीकरण है। बताया था मैंने आपको कि सरपंच से लेकर और राष्ट्रपति तक सत्ता जो है उसका विकेंद्रीकरण है, यानी एक हाथ में नहीं है बल्कि सभी के सहयोग से जो हमारा लोकतंत्र है उसका निर्माण हुआ है। उसके बाद है नागरिक स्वतंत्रताएं। नागरिकों को जो स्वतंत्रताएं दी गई हैं, अब कई लोगों को तो पता ही नहीं है कि हमारी स्वतंत्रताएं कौन-कौन सी हैं, ठीक है। तो उसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है उनको शिक्षित करना, उनको जागरूक करना। तो उनकी जो स्वतंत्रताएं हैं उनको उन्हें बताया जाना चाहिए। इसके अलावा स्वतंत्रताओं के अलावा उन्हें उनके कर्तव्यों का किस प्रकार से पालन करना है यह भी उन्हें जानकारी होनी चाहिए। लिखित संविधान तथा लोकतांत्रिक परंपराएं, जो हमारा संविधान, जो लिखित संविधान है और लोकतांत्रिक जो परंपराएं हैं, यह भी लोकतंत्र की सफलता में अहम रोल निभाती हैं। नेक्स्ट है स्वतंत्र व शक्तिशाली न्यायपालिका। हमारी न्यायपालिका जो स्वतंत्र है, निष्पक्ष है, जहां पर वह आप ये भी देखते हैं कि लोकतंत्र में सरकार को निरंकुश सत्ता प्राप्त नहीं होती है, बल्कि उसे अनिवार्य रूप से संवैधानिक मर्यादाओं और सीमाओं को स्वीकारना होता है। तो लोकतंत्र की सफलता के लिए एक शक्तिशाली स्वतंत्र न्यायपालिका की स्थापना भी जरूरी है।
नेक्स्ट है योग्य व निष्पक्ष कर्मचारी तंत्र। जो भी कर्मचारी तंत्र हो, जो भी कर्मचारियों का जो ग्रुप होता है, जो कि लोकतंत्र की सफलता के लिए उत्तरदायी होता है, तो वहाँ पर भी योग्य होने चाहिए, निष्पक्ष होने चाहिए। यानी कि एक दूसरे से जिस जिस प्रकार से हम देखते हैं कि कोई रिश्वत लेकर और फिर अधिकारी बन जाते हैं, इस पक्ष इस तरीके से नहीं होना चाहिए। जो कर्मचारी तंत्र है, जो कि लोकतंत्र में कार्य कर रहे हैं, वो भी क्या होने चाहिए, योग्य होने चाहिए, शिक्षित होने चाहिए और निष्पक्ष होने चाहिए। आधारभूत मामलों में राष्ट्रीय सहमति लोकतंत्र की सफलता के लिए अत्यंत जरूरी है कि आधारभूत मामलों पर समाज के जो बहुसंख्यक, अल्पसंख्यक वर्ग जो होते हैं और राजनीतिक दल होते हैं, इनकी सहमति हो। स्वस्थ व सुरक्षित दलीय व्यवस्था, जो भी राजनीतिक दल होते हैं वो सुरक्षित हों, स्वस्थ हों, यानी कि वो सभी तरीके से जो गुटबाजी है वो ना करें, सभी अपना अपना कार्य जो है वो अच्छे तरीके से करें, तो ये लोकतंत्र की सफलता के लिए भी आवश्यक परिस्थिति मानी जाती है। योग्य व निष्ठावान राजनेता, अब इसके लिए क्या शिक्षित राजनेता जो होते हैं वो लोकतंत्र को की सफलता के लिए अहम रोल निभाते हैं, क्योंकि नेता जो है वही प्रशासक का कार्य करता है, वही प्रशासन जो है वो चला रहा होता है, तो उसके लिए उसका शिक्षित होना भी बहुत जरूरी है। तो यह भी लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक बिंदु है। नेक्स्ट है सार्वजनिक हित की राष्ट्रीय योजनाएँ। सार्वजनिक हित के लिए जो भी राष्ट्रीय योजनाएँ चलाई जाती हैं तो वह भी अच्छे तरीके से कार्य करे, उसमें जो जनता है वह भी अपनी सहभागिता दिखाए और जो भी नेता हैं वो भी इसमें कार्य अच्छे से करे, तो यह भी लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ हो सकती हैं। तो इन सभी आवश्यक परिस्थितियों के बाद ही लोकतंत्र जो है वो सफल हो सकता है। तो आज हमने तीन प्रश्नों के माध्यम से अच्छे से समझा कि लोकतंत्र जो है उसके क्या फायदे हैं, लोकतंत्र में क्या हमें डिमेरिट दिखाई देते हैं और अगर हमें इसे सफल बनाना है तो हम क्या कर सकते हैं। तो ये सभी जो है एक योग्य नागरिक के लिए भी आवश्यक है, तो ये आपके लिए भी जानना जरूरी है और एग्जाम के अकॉर्डिंग भी आपको ये जानना जरूरी है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, chapter number two. Thank you.